नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में वीवो वी ट्वेंटी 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 वन वर्सस शाउमी 11i हाइपर चार्ज का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टपोन की जानकारी भी आपको वीडियो क के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो वी ट्वेंटी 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 वन में 6.35 इंच जबकी 11i हाइपर चार्ज में 6.44 इंच की लेंथ मिलती है विद्थ की बात करें त वी 2020-21 में 2.92 इंच जब की 11E Hypercharge में 3 इंच की विद्ध मिलती है। बात करें थिकनेस की तो वी 2020-21 में 0.29 इंच जब की 11E Hypercharge में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जो की वी 22001 से ज्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो V2020-21 में 171 grams जबकी 11i hypercharge में 204 grams का weight देखने को मिलता है जो की V2020-21 से ज्यादा है तो चलिए अब हम display को compare करते है Display type की बात करें तो दोनों phone में same ही AMOLED की display मिलती है Aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है Display size की बात करें तो V2020-21 में 6.44 inches जबकी 11i hypercharge में 6.67 inches मिलती है Display resolution दोनों phone में same ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to body ratio V2020-21 में 83.66 प्रतिशत जबकी 11i hypercharge में 86.27 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो V2020-21 में 409 pixel प्रतिश जबकी 11i hypercharge में 395 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशता है की जोकी mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें man camera की तो बात करें video camera की तो V2020-21 में 7 different type के features मिल जाते हैं और 11i hypercharge की बात करें तो उसमें 9 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो V2020-21 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते हैं और 11i hypercharge में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते हैं अहीं अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो V2020-21 में Adreno 618 जबकी 11i hypercharge में Mali G68 MC4 मिलता है चिपसेट की बात करें तो V2020-21 में Qualcomm Snapdragon 730 और 11i hypercharge में Mediatek Dimensity 920 MT6 877T मिलता है बात करें RAM की तो V2020-21 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB, 8GB की RAM मिलती है जबकी 11i hypercharge में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते है वो V2020-21 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 256GB की storage मिलती है जबकी 11i hypercharge में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 128GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों फोन में up to 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बातरी V2020-21 में 4000mAh जबकी 11i hypercharge में 4500mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो V2020-21 में 2 colors जबकी 11i hypercharge में 4 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो V2020-21 में 2 variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 22,990 रूपीज 8GB RAM 256GB storage के साथ 26,490 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें 11i hypercharge की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 6GB RAM 128GB storage के साथ 26,990 रूपीज 8GB RAM 128GB storage के साथ 28,990 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo V20 2021 में 4,5 और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Xiaomi 11i hypercharge की तो उसमें 4,5 और 2 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है रिजर्ट की तो डिस्पले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में 11i hypercharge आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y73 2021 है, दिसरा Vivo Y33s है, तीसरा Oppo A55 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Lover of the 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना